ये है टाटा का सबसे प्यारा loading vehicle intra V ten. इससे पहले हम वी थर्टी का रिव्यू कर चुके हैं। ये आपको बहुत सारे सेगमेंट में अवेलेबल हो जाता है, जैसे इंट्रा वी टेन हो गया, वी ट्वेंटी हो गया, वी थर्टी हो गया, वी फिफ्टी हो गया और वी सेवेंटी हो गया। तो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट फीचर इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में बहुत कुछ इसमें अपडेट आया है। इसका मोटा हुआ है, सब कुछ उठाए, हर दिन जिताए। और आपको पता है कि टाटा ट्रस्ट बेचता है तो फाइव स्टार रेटिंग के साथ ही आपको मिलता है। फ्रंट में आपको काफ़ी बड़ी विंडशील्ड मिलती है, इसमें काफ़ी बड़े बड़े वाइपर मिल जाते हैं। ट्वेंटी फोर सेवन चलने वाला आपको कस्टमर केयर नंबर मिलता है, एनी टाइम आप अपनी क्वेरी क्लियर कर सकते हैं। वी टेन आपको क्रोम से लिखा हुआ मिल जाएगा, काफ़ी बड़ी हेडलाइट मिल जाती है, उसके ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर अटैच मिल जाएंगे। फॉग लैम्प की जगह मिलती है, आफ्टर मार्केट आपको लगवाने पड़ेंगे, कंपनी फिटेड ये नहीं आते हैं, या फिर आप शोरूम से भी लगवा सकते हैं। क्रोम का पार्ट मिलता है जिसमें बीच में टाटा का लोगो मिलता है आपको क्रोम के पार्ट से ही अटैच। फ्रंट में आपको ग्रिल मिल जाती है एयर पास के लिए, आपके इंजन के लिए। उसके बाद आप अगर आप देखेंगे तो इंट्रा पिकअप आपको क्रोम से लिखा हुआ मिल जाएगा। सेम प्रोफाइल आपको ड्राइवर साइड मिल जाती है, सेम प्रोफाइल आपको को ड्राइवर साइड मिलेगी। एक सौ पिछहत्तर एम एम के आसपास की आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है, जो कि इंडियन रोड को आराम से फेस कर लेती है। आपको गड्ढे वाली रोड में भी देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर लेफ्ट साइड प्रोफाइल की बात की जाए अगर को ड्राइवर साइड की, तो कुछ ऐसी आपके लिए साइड प्रोफाइल रहेगी। टाटा मोटर्स या फिर सी एन एस मोटर बिजनौर में आपके लिए अवेलेबल है और बहुत सारे ऑफर के साथ आपके लिए अवेलेबल रहता है। उसके बाद अगर बात की जाए साइड बॉडी पार्ट पे आपको टर्न इंडिकेटर देखने को मिल जाएगा, जो कि नाइट के टाइम पे आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। अगर टायर प्रोफाइल की बात की जाए तो इसमें आपको एक सौ पचहत्तर R fourteen eight P R size का टायर मिल जाता है, जो कि विदाउट कैप आपको मिलता है, अलॉय व्हील नहीं मिलते इसमें आपको। उसके बाद अगर ओआरवीएम की बात की जाए तो आपको मैनुअली एडजस्टेबल ओआरवीएम मिलते हैं इसमें। उसके बाद आपको फ्लैप वाला ओपन करने के लिए डोर लॉक मिल जाता है। आप देख सकते हैं इसकी जो विंडो है उस पर आपको कोई भी कंट्रोल देखने को नहीं मिलेगा, इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल कोई नहीं मिलेगा। मैनुअली एडजस्ट होने वाली आपका विंडो रहेगी। वाटर बॉटल का स्पेस, स्पीकर मिल जाते हैं बस आपको। और उसके बाद अगर बात की जाए तो इनर पार्ट में आप देख सकते हैं कितनी स्पेस आपको मिलती है। वॉक अराउंड एरियाज में आपको सबसे ज़्यादा मिलता है। वॉक अराउंड एरिया का यूज़ हम तब करते हैं अगर आप कहीं जाते हैं और वॉल के पास अगर आप इसे पार्क कर देते हैं अपनी गाड़ी को, तो आप एक साइड से दूसरी साइड जा सकते हैं आराम से। डोर क्लोज कर लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें आपको फीचर बताता हूँ क्या क्या फीचर इसमें आपको मिलने वाले हैं। अगर आप देखेंगे इसका स्पीडोमीटर जो है वो बिल्कुल आपको ऐसा मिलेगा जैसे कि क्विड कार में मिलता है ना, वैसा आपको बिल्कुल देखने को मिल जाएगा इसका जो स्पीडोमीटर है। उसके बाद इसमें आपको गियर शिफ्ट एडवाइजर मिल जाता है। बहुत सारे आपको फीचर देखने को मिल जाएंगे इसमें। तो यार इसमें बहुत कुछ आपको देखने को मिलेगा। टाटा का लोगो मिलता है, दो दो हॉर्न मिल जाते हैं साइड में आपको। टी शेप में इसका हैंडल बार मिलता है जो कि आपको पावर स्टीयरिंग मिल जाता है। एसी नॉन एसी दोनों में आपके लिए अवेलेबल है। इसमें आपको म्यूजिक सिस्टम आफ्टर मार्केट लगवाना पड़ेगा। चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, फोन रखने का स्पेस मिल जाता है। गियर जो मिलेगा वो इसका आपको डैशबोर्ड से अटैच मिलता है।
उसके बाद अगर बात की जाए तो आपको हेड रेस्ट की जगह मिल जाती है और आप देख सकते हैं कि फुट में भी कितना स्पेस है यहाँ पे आपको। ए बी सी मिलेंगे, एक्सीलेटर, ब्रेक, क्लच, तो काफ़ी स्पेस मिल जाता है। डैशबोर्ड भी इसका काफ़ी बड़ा मिलता है आपके लिए। फ्रंट वाला पार्ट ऐसा कुछ रहने वाला है। उसके बाद आपको I R मिल जाता है जो कि मैनुअली एडजस्टेबल है। ऊपर लैम्प मिल जाता है। ड्राइवर साइड आपको इसमें वाइपर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद को ड्राइवर साइड भी वाइपर देखने को मिलेगा। को ड्राइवर की सीट काफ़ी बड़ी है, दो पर्सन आराम से बैठ सकते हैं। यहाँ पे आप अपने डॉक्यूमेंट वगैरह रख सकते हैं। अगर आप फुट में भी देखेंगे तो आपको काफ़ी स्पेस मिलता है। अगर आप बैग वगैरह कैरी करते हैं तो वहाँ रख सकते हैं। को ड्राइवर साइड भी आपको कोई इलेक्ट्रॉनिक्स कंट्रोल नहीं मिलता। रियर का पार्ट आपको कुछ ऐसा देखने को मिलेगा। तो यार काफ़ी कुछ इसमें आपको मिल जाता है। सनवाइजर भी ड्राइवर साइड मिलेगा, को ड्राइवर साइड अगर आप आफ्टर मार्केट लगवाना चाहते हैं तो लग जाएगा आपके लिए। तो बहुत कुछ इसमें आपको देखने को मिल जाएगा। काफ़ी ऊंची ये गाड़ी है, आपको बैठने के बाद देख सकते हैं कि मेरी जो हाइट है वो पाँच फुट आठ इंच है और मुझे कूद के उतरना पड़ा इस पे से। तो काफ़ी ऊंची आपके लिए रहेगी। अगर कार्गो बॉक्स वगैरह की बात की जाए तो इसमें काफ़ी बड़ा आपको कार्गो बॉक्स मिलता है, जिसे आप डाला भी कह सकते हैं। डाले की लंबाई आठ फुट दो इंच लंबा रहेगा और पाँच फुट तीन इंच चौड़ा रहेगा। तो यार काफ़ी आपको लंबी चौड़ी इसमें डाला मिल जाता है। वहीं पे अगर बात की जाए रियर वाले सस्पेंशन की तो इसमें आपको सेमी इलेक्ट्रिकल लीफ स्प्रिंग वाले सेवन लीप्स के साथ सस्पेंशन मिल जाते हैं रियर में। अब चलते हैं को ड्राइवर साइड, मैं आपको दिखा देता हूँ। को ड्राइवर साइड कुछ ऐसा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपकी बैटरी रखी हुई मिल जाएगी। आपकी बैटरी के प्रोटेक्शन के लिए एक सरिया टाइप दी गई है, जिससे कि लॉक लगा के आप अपनी बैटरी के प्रोटेक्शन कर सकते हैं। उसके बाद इसमें आपको फ्यूल टैंक मिल जाता है, काफ़ी बड़ा फ्यूल टैंक मिलता है इसमें आपको। और माइलेज जो है वो इसमें इको वगैरह वगैरह के बटन मिल जाते हैं आपको। माइलेज अगर आपकी गाड़ी लोड पे नहीं है तो आप माइलेज अपने हाथ में कंट्रोल कर सकते हैं। रियर में आपको चार चार पार्किंग या फिर तीन पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं इसमें। टाटा का लोगो मिल जाएगा और बहुत आराम से ओपनेबल होने वाला आपको इसका डाला मिलता है, जिसे कार्गो बॉक्स कहते हैं। विदाउट कार्गो बॉक्स भी आपके लिए अवेलेबल हो जाएगी, लेकिन अगर आप कार्गो बॉक्स के साथ लेते हैं तो इसे आप आज ले लीजिएगा और कल से आपको मुनाफा कमाना स्टार्ट हो जाता है। तो ओवरऑल ये कुछ इसमें आपको मिलने वाला था। पेलोड की अगर बात की जाए तो एक हज़ार के जी का मिलता है इसमें आपको। मैक्स जी वी डब्ल्यू की बात की जाए तो दो हज़ार एक सौ बीस के जी का मिलता है। वहीं पे अगर बात की जाए इसके इंजन की तो 800 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि दो सिलेंडर है, डीआई इंजन मिलता है, जो कि मैक्स आउटपुट चवालीस पॉइंट पच्चीस बी एच एच पी का जनरेट करता है और टॉर्क आपको 110 एनएम जनरेट करके देता है। तो यार ओवरऑल अगर बात की जाए मेंटेनेंस वगैरह में भी ये आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा आपको ये कैसा लगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।